हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। सो आज हम लोग जानेंगे वेस्टीज का कौन सा फूड सप्लीमेंट किस मैटर के लिए हमें देना है या किस चीज़ के लिए हमें सजेस्ट करना है, राइट। मैं जस्ट आप लोगों का 10 मिनट का समय लूँगा। अगर आपने वेस्टीज में ज्वाइन किया है और अगर आपको वेस्टीज का फूड सप्लीमेंट्स के बारे में जानना है तो इस वीडियो को 10 मिनट कंप्लीट देखिएगा और जानिएगा वेस्टीज का कौन सा फूड सप्लीमेंट किस चीज़ के लिए काम करता है, राइट। एकदम बेसिक सा इन्फॉर्मेशन रहेगा इस वीडियो में। तो आइए शुरू करते हैं। और इन्फॉर्मेशन को या वीडियो को स्टार्ट करने से करने के साथ साथ मैं इसी के साथ स्टार्ट करूंगा कि वेस्टीज के जितने फूड सप्लीमेंट्स हैं ये कोई मेडिसिन नहीं है दोस्तों। ये किसी बीमार को ठीक बीमारी को ठीक करने के लिए बनाए गए नहीं बनाए गए हैं, राइट। वेस्टीज के जो फूड सप्लीमेंट्स ये नॉर्मली कोई भी इंसान यूज़ करता कर सकता है ताकि आने वाले टाइम पे उसका कोई बीमारी ना हो या, या आने वाले टाइम पे उसको कोई बड़ा बीमार अटैक ना कर पाए, राइट। और अगर किसी का कोई प्रॉब्लम है, अगर कोई बीमार है एक्चुअल में, तो वो भी ये फूड सप्लीमेंट यूज़ कर सकता है ताकि आने वाला टाइम पे वो मेडिसिन को छोड़ पाए या आने वाले टाइम पे वो स्वस्थ ज़िंदगी बिता पाए, राइट। तो ये फूड सप्लीमेंट जो ये सभी के लिए है एक्चुअली, राइट। हमारे ज़िंदगी में जितने भी न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट है उसको फुलफिल करने के लिए फूड सप्लीमेंट निकाला गया है, क्योंकि आज के टाइम पे जो खाना पीना हम लोग खाते हैं उस खान पीन से हमारा पूरा न्यूट्रिशन जो है जितना बॉडी से बॉडी में चाहिए वो नहीं मिल पाता है, राइट। सो आइए चलते हैं एक एक करके फूड सप्लीमेंट्स को लेकर बात करते हैं। पहला आता है हमारा वेस्टीज का मेटामाइंड, प्राइम कैटेगरी है। मेटामाइंड जो है वो ब्रेन फंक्शन को और अच्छा और अच्छा बनाता है, कंसंट्रेशन पावर को और बढ़ाता है, राइट। तो ये ब्रेन के लिए, कंसंट्रेशन के लिए बहुत अच्छा काम करता है। दस साल या उससे ऊपर का किसी को भी आप ये रिकमेंड कर सकते हो, राइट। उसके बाद आता है वेस्टीज सी बकथॉर्न। ये एक फ्लावर से बना गया है, इस फ्लावर का नाम ही है सी बकथॉर्न। आप गूगल में भी सर्च कर सकते हो। इसको अगर आप रेगुलर बेसिस में लेते हो तो आपका इम्यूनिटी बहुत स्ट्रांग हो जाएगा और आपका इम्यूनिटी स्ट्रांग होने का सीधा सा मतलब ये है कि आप बीमार नहीं गिरने वाले हो। आपको जल्दी बुखार आना, जल्दी सर्दी लग जाना, जल्दी खांसी आना, कोई भी वायरस आके आपको अटैक कर देना, ये सारा प्रॉब्लम नहीं होगा। आपके अंदर लेजीनेस नहीं होगा, ये आपको पूरा पूरी एनर्जाइज रहेगा। इसका नाम है सी बकथॉर्न। रेगुलर बेसिस पर आप अगर इसको कंज्यूम करते हो तो। उसके बाद हमारे पास आता है वेस्टीज का क्रिल ऑयल। रेगुलर बेसिस से रेगुलर बेसिस में अगर आप इसको यूज़ करते हो तो nerve related problem, brain related, brain को बहुत अच्छा फंक्शन करता है। उसके साथ साथ नर्व प्रॉब्लम में बहुत अच्छा मदद करता है ये। उसके साथ साथ हमारे पास है वेस्टीज कॉम्बायोटिक्स। अगर आप इसको रेगुलर बेसिस में यूज़ करते हो तो डाइजेशन बहुत अच्छा होगा, क्योंकि इसमें है प्रोबायोटिक्स एंड प्रीबायोटिक्स, मतलब दोनों good bacteria and bad bacteria इसी में है। अगर आप इसको यूज़ करते हो तो आपका डाइजेशन बहुत अच्छा होगा। उसके साथ साथ इसमें है vitamins, multivitamins and multi minerals, जो आपके बॉडी में विटामिन्स का जो कमी है, विटामिन्स का जो रिक्वायरमेंट है उसको पूरा करेगा, तो आप हेल्दी भी रहोगे। उसके साथ साथ आपका डाइजेशन भी अच्छा हो जाएगा। उसके साथ साथ हमारे पास है वेस्टीज स्पाइरुलिना। इसमें 45 टाइप्स ऑफ विटामिन है दोस्तों।
पाँच अंडा, पाँच तरीके का सब्ज़ी, पाँच तरीके का फल अगर आप रेगुलर लेते हो तो शायद आपको 45 टाइप्स ऑफ विटामिन फिर भी ना मिले, लेकिन इस कैप्सूल को, इस स्पिरुलिना को अगर आप दो कैप्सूल रेगुलर लेते हो तो आपको ये सारे विटामिन्स मिल जाएगा। ये एक समुद्री काई है, उसी से बनाया गया है। आप इसके बारे में भी जाकर रिसर्च कर सकते हो, राइट। इसको बहुत पुराने समय से इसको यूज़ किया जा रहा है और आज के टाइम पे अंतरिक्ष जाने वाले जो एस्ट्रोनॉट्स हैं उनको वो भी इसको साथ में लेके चलते हैं ताकि उनको उनके बॉडी में कभी भी न्यूट्रिशन का कमी ना हो। दोस्तों इसको आप रेगुलर बेसिस में यूज़ कर सकते हो। अगर आप फिटनेस फ्री हो, अगर आप बहुत फिट रहना चाहते हो तब भी यूज़ कर सकते हो। नॉर्मल जिनके बॉडी है उनको वो भी यूज़ कर सकते हैं ताकि वो, वो आने वाले टाइम पर बीमार ना गिरे, लेजीनेस ना आए बॉडी में। उसके साथ साथ हमारे पास है एलोवेरा, हमारे पास है आंवला। रेगुलर बेसिस में अगर आप इसको यूज़ करते हो तो आपका गैस्ट्रिक का प्रॉब्लम नहीं होगा, डाइजेशन अच्छा होगा, स्किन के लिए अच्छा है और बालों के लिए बहुत अच्छा है, राइट। उसके साथ साथ हमारे पास है नोनी। अगर आप इसको रेगुलर बेसिस में यूज़ करते हो तो माइग्रेन प्रॉब्लम, साइनस प्रॉब्लम और वेराइटीज़ तरीके का जो कैंसर आज के डेट पे लोगों के साथ होता है, कभी भी कुछ भी हो सकता है, तो ये बहुत, ये एक एंटी कैंसर प्रोडक्ट है। अगर आप इसको रेगुलर बेसिस में यूज़ करते हो तो कभी भी कैंसर के जैसा कोई भी प्रॉब्लम आपके बॉडी में कभी भी नहीं होगा। उसके साथ साथ माइग्रेन और साइनस के लिए बहुत अच्छा काम करता है। हमारे पास है वेस्टिज कोलेस्ट्रॉम, गाय का पहला दूध से बनाया गया है। रेगुलर बेसिस में अगर कोई भी इसको यूज़ करता है उसका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होगा और उसका बॉडी का जो डेवलपमेंट है, जो ब्रेन का डेवलपमेंट है, वो बहुत अच्छा होगा। और ज़्यादातर बच्चों के लिए बहुत अच्छा माना गया है। तीन साल या उससे ऊपर का किसी भी बच्चे को आप इस, इस प्रोडक्ट को दे सकते हो उनका ग्रोथ के लिए। उसके साथ हमारे पास है फ्लैक्स ऑयल, अलसी का तेल का कैप्सूल, राइट। हिंदी में अलसी बोलते हैं, इंग्लिश में flax seed oil, right. Flax oil अगर आप रेगुलर बेसिस में यूज़ करते हो तो बैड कोलेस्ट्रॉल कम हो जाएगा और हार्ट अच्छा रहेगा। उसके साथ साथ ब्लड प्रेशर भी नॉर्मल रहेगा। Vestige L R G nine जो है बॉडी, अगर हार्ट में इरेगुलरिटी का प्रॉब्लम है, इरेगुलर हार्ट बीट का प्रॉब्लम अगर है तो ये एल आर जी नाइन बहुत मदद करता है उससे रिलीफ करने में। सो, हमारे पास है coenzyme Q ten. Coenzyme Q ten अच्छा काम करता है, जिनका हार्ट सर्जरी हुआ है उनको रिकवरी करने में बहुत अच्छा काम करता है। हमारे पास है कोकोनट ऑयल जो कि है बैड कोलेस्ट्रॉल को घटाने में और गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाने में बहुत मदद करता है, तो जो कि हमारे अल्टीमेटली हार्ट के लिए बहुत अच्छा काम करता है। उसके बाद हमारे पास वेस्टिज प्रोटीन पाउडर जो कि नॉर्मली प्रोटीन का ज़रूरत तो है ही है। प्रोटीन का अगर डिफिशियंसी होता है तो आपका, आपके जो है हेयर्स में प्रॉब्लम होगा, हेयर्स मतलब बाल जो है वो झरने लगेंगे। उसके साथ साथ स्किन, स्किन में प्रॉब्लम होगा, उसके साथ साथ बॉडी में एक वीकनेस आएगा हमेशा। तो इसके लिए आप वेस्टिज प्रोटीन पाउडर, एक नॉर्मल प्रोटीन पाउडर आप इसको यूज़ कर सकते हो। वे एंड सोया प्रोटीन है प्योरली, प्योरली और ये जो प्रोटीन है ये प्योरली एक नेचुरल प्रोटीन है, नेचुरल सोर्स ऑफ प्रोटीन से बनाया गया है। अगर आप इसको रेगुलर यूज़ करोगे कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा इसका। और इसका जो डाइजेस्टिबिलिटी जो स्कोर है वो रैंक वन है, मतलब ये बॉडी में जाके बहुत अच्छे से डाइजेस्ट हो जाएगा। इसके साथ हमारे पास वेस्लिम रेंज है, Veslim capsule, shake and Veslim tea, जिनको अपना वज़न कम करना है, राइट, मोटापा ज़्यादा है या वज़न वेट को लूज़ करना है नेचुरली, वो ये प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हैं। एक एक महीने के अंदर अंदर हमारे पास रिजल्ट ऐसे ऐसे हैं कि आठ आठ किलो, दस दस किलो तक भी वेट लूज़ हुआ है दोस्तों। उसके साथ साथ हमारे पास है Vestige glucosamine, calcium and collagen.
जॉइंट्स का प्रॉब्लम, राइट, जॉइंट्स का प्रॉब्लम, बोन्स का प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए बहुत अच्छा काम करता है। और अगर किसी का प्रॉब्लम नहीं भी है फिर भी उसको vitamin vitamin D and calcium ज़रूर लेना चाहिए, राइट। थर्टी ईयर्स के ऊपर जिनका भी उम्र है उनको विटामिन डी एंड कैल्शियम चाहिए ताकि आने वाला टाइम पर उनका बोन्स का प्रॉब्लम ना हो। और अगर किसी का है तो उनको तीनों प्रोडक्ट लेना है कम से कम छः महीने तक, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा दोस्तों। नीम हमारे पास है, डायबिटीज़ के लिए बहुत अच्छा काम करता है, ब्लड सर्कुलेशन को अच्छा करता है, ब्लड प्यूरिफिकेशन के लिए बहुत अच्छा काम करता है। फाइबर हमारे पास है, कॉन्स्टिपेशन के लिए बहुत अच्छा काम करता है, पाइल्स के लिए बहुत अच्छा काम करता है। डिटॉक्स फूड पेज हमारे पास है, किडनी प्रॉब्लम, डायलिसिस केसेस तक भी ये ठीक कर चुका है डिटॉक्स फूड पेज, जिसको भी आप यूज़ कर सकते हो। गैनोडर्मा और करक्यूमिन प्लस हमारे पास है, ये काम करता है आपके स्किन को अच्छा रखने के लिए, बॉडी को बॉडी से टॉक्सिन्स जो है उसको फ्लैश आउट करने के लिए काम करता है, टॉक्सिन्स का मात्रा को घटाने के लिए काम करता है, राइट। तो आपका बॉडी में टॉक्सिन्स नहीं रहेगा तो आपका बॉडी हेल्दी रहेगा, स्किन अच्छा रहेगा। तो उसके बाद हमारे पास है वेस्टीज आई सपोर्ट कैप्सूल, आंखों का इरिटेशन, उसके बाद जलन होना, उसके बाद आंखों से पानी निकलना, ये सारे प्रॉब्लम को रिलीफ देता है Vestige eye support capsule. Hair skin and nail capsule, नाम से ही समझ में आ रहा होगा आपको कि हेयर स्किन एंड नेल को अच्छा रखने के लिए मदद करता है। उसके साथ साथ हमारे पास है और आयरन एंड फॉलिक, खून का कमी को भरपूर करने के लिए या शॉर्टेज को कमी, मतलब खून खून का जो शॉर्टेज होता है लेडीज़ के अंदर जो ज़्यादातर पाया जाता है उसको फुलफिल करने के लिए बहुत अच्छा काम करता है आयरन एंड फॉलिक। उसके साथ साथ हमारे पास है वेस्टीज शतावरी मैक्स, लेडीज़ के अंदर PCOD problem, PCOS problem, irregular menstrual cycle का प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए बहुत अच्छा काम करता है। क्रैनबेरी क्रैनबेरी कैप्सूल हमारे पास है, ये काम करता है यूटीआई प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन जो लेडीज़ में बहुत केसेस में बहुत ज़्यादा आज के डेट पर पाया जा रहा है, इसको रिलीफ देने के लिए बहुत अच्छा काम करता है। उसके साथ साथ हमारे पास है total ayurvedic range gluco health काम करता है डायबिटीज़ को अच्छा रखने के लिए, डायबिटीज़ को ठीक करने के लिए, धीरे धीरे नॉर्मलाइज रखने के लिए, राइट। इसको अगर कोई भी डायबिटिक पेशेंट सिक्स मंथ से लेकर वन ईयर यूज़ करेगा तो वो धीरे धीरे मेडिसिन से भी उसका छुटकारा वो पा सकता है, राइट। उसके साथ साथ हमारे पास है वाइटल कॉम्प्लेक्स, स्ट्रेस लेवल को मेंटेन करने के लिए, स्ट्रेस को कम करने के लिए मदद करता है, बहुत अच्छा काम करता है, हाईएस्ट अमाउंट ऑफ एंटीऑक्सीडेंट इसके अंदर है। उसके साथ साथ हमारे पास है प्रो कार्ड, हार्ट के लिए बहुत अच्छा है, ब्लड प्रेशर को नॉर्मल रखने के लिए बहुत अच्छा काम करता है। उसके बाद हमारे पास है Respo care cold and cough flu, इसको इससे अगर आप बचना चाहते हो तो रेस्पो केयर रेगुलर बेसिस में यूज़ कीजिएगा। रेस्पिरेटरी कुछ भी प्रॉब्लम अगर हो ये बहुत अच्छा रिलीफ देता है। Kidney health, liver health, kidney problem, liver problem obviously इसमें काम करता है। किडनी में स्टोन हो जाने से स्टोन तक भी ये क्लियर कर चुका है, पंद्रह एम एम तक भी स्टोन ये क्लियर कर चुका है। Kidney health, liver health, liver fibrosis तक ये ठीक कर सकता है, लेकिन लिवर सिरोसिस अगर हो जाता है तो कोई ऑप्शन नहीं है, तो लिवर फाइब्रोसिस तक ये लिवर हेल्थ हमारा जो है ये बहुत अच्छा काम करता है, राइट। इसके साथ हमारे पास है टॉक्स क्लीन, एसिडिटी से मुक्त करने के लिए बहुत अच्छा काम करता है, गैस्ट्रिक एसिडिटी से एसिडिटी से रिलीफ पाने के लिए बहुत अच्छा, बहुत मदद करता है। और एक और प्रोडक्ट हमारा नया आया है वो है वेस्टीज प्रोस्टेट केयर। मेंस में जो प्रॉब्लम होता है प्रोस्टेट रिलेटेड इशूज़, उसमें भी ये बहुत कारगर साबित हुआ है। इसके साथ साथ हमारे पास और भी आने वाला टाइम पे फूड सप्लीमेंट्स आने वाले हैं, इसका इसका ट्रेनिंग्स आपको आने वाला टाइम पे मिलता रहेगा। बस कुछ कुछ चीज़ों का ध्यान रखिएगा, जब भी आप किसी को वेस्टिज स्पिरुलिना और कैल्शियम देते हो तो बोल के उसको आप उस ये भी बता दीजिएगा कि स्पिरुलिना और कैल्शियम के अंदर कम से कम तीन घंटे का गैप वो ज़रूर मेंटेन करे, राइट। किसी का किडनी प्रॉब्लम हो तो उसको कुछ भी फूड सप्लीमेंट मत दीजिएगा, बस डिटॉक्स फूड पैच उसको दे सकते हैं आप, उसके साथ साथ किडनी हेल्थ दे सकते हैं। और किसी प्रेगनेंट को प्रेग्नेंट के प्रेगनेंसी के केस में आप फूड सप्लीमेंट रिकमेंड मत कीजिएगा विदाउट डॉक्टर कंसल्टेशन, आप बस उनको इनविगो प्रोटीन पाउडर दीजिएगा। और डोजेज के डोजेज के रिलेटेड अगर कुछ कोई कोई भी अगर आपका सवाल है कि कि कौन सा प्रोडक्ट किस तरीके से ले, कौन सा सुबह ले, कौन सा शाम ले, ये डोजेज भी यहाँ पे बॉटल में लिखा हुआ रहता है और आपका अपलाइन भी आपके साथ है, आप अपने अपलाइन के साथ भी डिस्कस कर सकते हैं कि कौन सा प्रोडक्ट किस तरीके से लेना है, राइट। सो ये वीडियो आपको बहुत मदद करेगा कि अगर आपको प्रोडक्ट के बारे में सीखना है तो इस वीडियो को आप अच्छे से देखिए, फिर से कैटलॉग देखिए, आपको प्रोडक्ट के बारे में नॉलेज आ जाएगा, राइट। और और डेप्थ में और अच्छे से अगर आपको प्रोडक्ट्स के बारे में जानना है तो प्रोडक्ट्स ट्रेनिंग्स में बैठे बैठते रहिएगा और प्रोडक्ट्स के बारे में आप जानेंगे, राइट। क्योंकि प्रोडक्ट्स जब तक जान जब तक नहीं सीखेंगे अच्छे से तब तक बिजनेस आगे बहुत आगे तक नहीं बढ़ा पाएंगे, right. So thank you so much everyone and wish you wealth.